अगर आपके लगन कुंडली में मंगल ग्यारहवें भाव में स्थित है तो मंगल की महादशा आ जाने पर आपको किस प्रकार का रिजल्ट मंगल दे सकते हैं, इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इससे पहले हम दसम भाव तक मंगल के जो रिजल्ट हैं उनके बारे में ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। देखिए, मंगल ग्यारहवें भाव में अगर आपके लगन चार्ट में स्थित हैं तो यहाँ मंगल ज़्यादा से ज़्यादा आपको फोर्स करेंगे आपकी आय को बढ़ाने और आपकी बचत को बढ़ाने के लिए। आप अपने जो भी इच्छाएं रखते हैं जीवन को लेकर, धन को लेकर, उनको आप पूर्ण रूप से पूरा करने को सोचेंगे। मंगल यहाँ स्थित है तो मंगल आपकी मित्र मंडली में काफ़ी तेज़ी से वृद्धि करेगा। इससे आप बहुत ही प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आएंगे। ज़्यादातर आप उन लोगों के संपर्क में आएंगे जो आगे चलकर आपकी मदद कर सकें किसी भी तरीके से। आप हालांकि दूसरों को भी उतना ही ज़्यादा मददगार साबित होंगे धन और अन्य मामलों में, लेकिन खुद के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देंगे। अगर मंगल यहाँ पर किसी भी ऐसे ग्रह के साथ है, जैसे Rahu के साथ है या शनि के साथ है, तो फिर आपकी पॉपुलैरिटी को बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा, आपके मान सम्मान को बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। लेकिन ऐसा मंगल कभी-कभी आपको बहुत ज़्यादा सेल्फिश बना सकता है, तो आप अपनी इच्छाएं सबसे पहले पूरा करने को देखेंगे। इस वजह से आप किसी किसी को चीट भी कर सकते हैं, किसी के साथ लड़ाई झगड़ा भी कर सकते हैं, विवाद भी कर सकते हैं। मोस्टली आप दूसरों को बहुत हद तक डोमिनेट करेंगे अपनी बातों से और अपने वाणी के प्रभाव से। मंगल यहाँ स्थित है तो वास्तव में आपको मंगल धन के बहुत सारे स्रोतों को खोजने में मदद करेगा। मंगल की इस स्थिति की वजह से आप हमेशा अपने काम के प्रति बहुत ज़्यादा दृढ़ निश्चय रखेंगे और बहुत ज़्यादा आत्मविश्वास भी रखेंगे। मंगल की दशा के दौरान सात वर्ष की जो दशा होगी, ज़्यादातर ये पॉसिबल है कि आप अपने सारे की सारी इच्छाओं को पूरा कर लेंगे। इवन समय से पहले ही आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर लेंगे अगर मंगल अच्छी स्थिति में है। अगर यहाँ पर कोई भी दूसरा ग्रह युति करके बैठा है मंगल के साथ तो उसका प्रभाव भी आपको देखना है। जैसे हो सकता है चंद्रमा यहाँ मंगल के साथ हो, तो ऐसे में आप अपने रिश्तों की केयर भी उतनी ही ज़्यादा करेंगे। हालांकि फिर आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव भी बहुत ज़्यादा आ सकते हैं। या फिर जैसे हो सकता है किसी का यहाँ बृहस्पति बैठा हो मंगल के साथ, तो बृहस्पति के केस में भी ज़्यादातर आपको धन लाभ देखने को मिलेगा। लेकिन फिर आपकी बुद्धि, आपका विवेक भी आपके ज़्यादा से ज़्यादा काम आ सकेगा किसी भी काम में। मंगल की ये स्थिति वास्तव में आपको बहुत ज़्यादा मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा पाने के लिए प्रेरित करेगी। मंगल के इस स्थिति की वजह से आप बहुत सारे नए ऐसे लोगों के संपर्क में आएंगे जो फिजिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव हो सकते हैं, जो सरकारी पदों पर हो सकते हैं, जो काफ़ी प्रभावशाली लोग हो सकते हैं, या फिर वो ऐसे लोग हो सकते हैं जो कोई सामाजिक कल्याण के लिए काम करने वाले हों। लेकिन वास्तव में आपको उन लोगों का साथ ही ज़्यादा पसंद आएगा जो फिजिकली और मेंटली बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं लाइफ में, या जिनका कोई पर्टिकुलर गोल है लाइफ को लेकर।
इसी तरीके से धन के मामले में आप अपने लिए नए टारगेट सेट करेंगे। आपके लिए धन कमाने के बहुत सारे अवसर ऐसा मंगल खोल सकता है। मंगल आपको बहुत हद तक यहाँ फायर पावर जो देगा उसका इस्तेमाल आप अपने इमोशंस को बढ़ाने के लिए करेंगे। तो पर्टिकुलर किसी भी विषय को लेकर या धन कमाने को लेकर बहुत सारे विचार आपके मन में इस समय डेवलप हो सकते हैं। मंगल के इस स्थिति की वजह से आप हमेशा नए लोगों का अपने जीवन में स्वागत करेंगे और आप जिन भी लोगों के संपर्क में आएंगे उनकी आप पूरी पूरी मदद करेंगे। अगर मंगल यहाँ बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है तो आपको धन को लेकर उतनी ज़्यादा चुनौतियाँ देगा। आपके इवन कभी-कभी अपने फ्रेंड सर्कल में बहुत लोग आपके शत्रु बन सकते हैं या आपको पीठ पीछे कुछ ऐसी कार्रवाई कर सकते हैं जिसकी वजह से आपको नुकसान हो। मंगल यहाँ जितना अच्छी स्थिति में होगा उतना ही जल्दी आप धनवान बनेंगे मंगल की दशा में। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप धनवान बन गए तो फिर आप किसी की सहायता नहीं करेंगे। ऐसा मंगल आपको एक अच्छी कंडीशन तक दूसरों की सहायता करने के लिए भी प्रेरित करता रहेगा। मंगल की इस स्थिति की वजह से अक्सर ज़्यादातर केस में आप अपनी जो भी इच्छाएं हैं, जो भी आपकी मनोकामनाएं हैं, उनको पूरा करने में सफल ही होंगे। मंगल की दशा के दौरान आप अपनी शारीरिक क्षमता, आपकी मानसिक क्षमता, सबका इस्तेमाल एक साथ कर सकेंगे, जिससे इस बात की बहुत हद तक संभावना है कि आप पर्टिकुलर किसी भी काम पे बहुत अच्छे से फोकस करके काम कर सकेंगे। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी जो आपको प्रॉब्लम आएगी वो आपके अंदर मंगल बहुत ज़्यादा जो अधीरता उत्पन्न कर देते हैं किसी भी काम को करने को लेकर। तो कभी-कभी आप कुछ ऐसे फैसले ले सकते हैं मंगल की दशा में जिसके बारे में आपने पहले सोचा ना हो और रिजल्ट आपके अगेंस्ट आ गया हो, फिर आप बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो गए हों, फिर आपका जो नेचर है, आपका जो बिहेव वो एकदम से दूसरों के साथ बहुत जल्दी चेंज हो जाएगा। तो आप किसी किसी के साथ गलत बिहेव करेंगे, गाली गलौच इवन कर देंगे। अगर आपके काम ठीक तरीके से नहीं बन रहे हों और अगर मंगल अच्छी स्थिति में ना हो तो ऐसा मंगल वास्तव में आपको बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश दिखा सकता है, आपको सेल्फिश बनाने की तरफ अग्रसर कर सकता है। फिर जातक दूसरों को बहुत बड़े-बड़े सपने दिखाकर उनसे पैसा ऐंठने वाला हो सकता है किसी भी तरीके से, या लोगों को ऐसा जो जातक है काफ़ी ज़्यादा लीड करेगा। एक लीडरशिप की बेहतरीन क्वालिटी आपको मंगल यहाँ दे सकता है। अब डिपेंड ये करता है कि मंगल आपके चार्ट में कौन-कौन से भावों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आपके चार्ट में मेष राशि और वृश्चिक राशि जिन भी भाव में पड़ रही है उन भावों से संबंधित किसी भी पर्टिकुलर काम को करके आप धन अर्जित कर सकते हैं। उन भावों से संबंधित रिश्तों से आप बहुत ज़्यादा मान सम्मान और प्रतिष्ठा हासिल कर सकते हैं। उन भावों से रिलेटेड काम करके आप अपनी क्रिएटिविटी को ज़्यादा से ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं, अपने नए आइडियाज़ को डेवलप कर सकते हैं धन कमाने के लिए। इसके साथ साथ मंगल आपको बहुत सारे ऐसे लोगों से जोड़ेगा जो लाइफ के प्रति बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हैं और लाइफ में काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं। ऐसे जातक वास्तव में अपने खुद की जो इच्छाएं हैं, अपनी खुद की जो भावनाएं हैं, उनको सर्वाधिक महत्व देंगे और आप अपनी लाइफ में किसी का भी इंटरफेयर पसंद नहीं करेंगे। मंगल के दशा के दौरान आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे जो ज़्यादातर आपको सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे या आपको बहुत ज़्यादा मान सम्मान और पद प्रतिष्ठा देते हुए नजर आएंगे।
मंगल की दशा के दौरान आप अपनी संतान से बहुत बेहतर तरीके से कनेक्टेड रहेंगे। आपके बहुत सारे मंगल प्रेम संबंध भी बना सकता है। अब देखिए, मंगल जो है, जिन भी भावों को मंगल रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उन भावों से संबंधित जो आपकी इच्छाएं हैं, जो ऐसी मनोकामनाएं जो बहुत लंबे समय से आपकी अधूरी रही हैं, उनको आप सबसे पहले पूरा करने को देखेंगे। अब देखिए, यहाँ मंगल जितना अच्छी स्थिति में होगा उतना ही ज़्यादा आपकी कनेक्टिविटी बढ़ेगी, लोगों का साथ और समर्थन आपके लिए बढ़ेगा। लेकिन अगर मंगल खराब स्थिति में है तो आप बहुत ज़्यादा क्रूरतापूर्ण व्यवहार कर सकते हैं। आप अपने लाभ के लिए या अपने फ़ायदे के लिए लोगों का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो यहाँ मंगल ज़्यादा से ज़्यादा धन एकत्रित करने, ज़्यादा से ज़्यादा धन कमाने की तरफ प्रेरित करेगा। ऐसा मंगल आपको भूमि और भवन का अच्छा लाभ दे सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र की वजह से, अपने जो आपकी फायर पावर है उसकी वजह से और दूसरे लोगों को लीड करने की क्षमता की वजह से बहुत पॉपुलर हो सकते हैं। अब देखिए, ये जो मंगल है स्पेशली आपको मेंटली बहुत ज़्यादा एक्टिव रखेगा। अब मंगल की दृष्टियों की अगर हम बात करेंगे तो मंगल सबसे पहले आपके दूसरे भाव को देखते हैं। यहाँ से दूसरे भाव को देखने की वजह से इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि आपकी जो भी अपने फैमिली से रिलेटेड इच्छाएं होंगी वो बहुत तेज़ी से पूरी होंगी। आप अपनी फैमिली की हर रिक्वायरमेंट को पूरा करते हुए नजर आएंगे। इसके साथ साथ जीवन में जब महादशा आएगी मंगल की, उस समय आप ज़्यादातर धन संपत्ति अर्जित करके एक अच्छी स्थिति में होंगे। वास्तव में इस प्रकार का मंगल आपको आपके लिए बहुत सारे ऐसे अर्निंग सोर्सेज लेकर आ सकता है जिनसे आप काफ़ी तेज़ी से धन अर्जित कर सकते हो और ज़्यादातर अपने धन का इस्तेमाल आप अपने फैमिली के लिए करते नजर आएंगे। लेकिन यहाँ वाणी को लेकर कुछ दिक्कतें ज़रूर आपको आ सकती हैं और इस वजह से जब आपके कार्य सही समय पर नहीं बन रहे हों तो ऐसे में फैमिली के साथ कुछ दिक्कतें अवश्य हो सकती हैं। तो अपनी वाणी को यहाँ पर आपको विराम देना होगा। कभी-कभी बहुत बार ऐसा होगा जब आप किसी भी पर्टिकुलर विषय पर बार-बार बोलते ही चले जाएंगे, आप रुकेंगे ही नहीं, तो ऐसे में अपनी वाणी को कंट्रोल में रखना बहुत ही ज़रूरी है। लेकिन मंगल जब दूसरे भाव को देखते हैं तो वो धन संपत्ति के मामले में बहुत अच्छी स्थिति देते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा ऐसा जातक सेविंग्स पे ध्यान देगा, अपने प्रॉपर्टी वगैरह से लाभ प्राप्त करने को देखेगा। तो ऐसे बहुत सारे अवसर, बहुत सारे आइडियाज़ आपके मन में मंगल डेवलप कर सकता है। पर वाणी स्थान पर मंगल की दृष्टि पड़ना, आप वाणी से कभी-कभी बहुत ज़्यादा क्रूर नजर आ सकते हैं। आप दूसरों को कभी-कभी बहुत ज़्यादा ऐसे ट्रीट करेंगे जैसे वो आपके शत्रु हों। मंगल उसके बाद यहाँ से देखते हैं आपके पंचम भाव और आपके छठे भाव को। पंचम भाव पर जब मंगल की दृष्टि पड़ती है, ऐसे में आपको बहुत सारे नए-नए ऐसे आइडियाज़ मंगल दे सकते हैं जिसकी मदद से आप अपनी क्वालिटीज़ में, अपनी क्रिएटिविटी में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि कर सकते हैं, अपनी फायर पावर को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने काम के लिए यूज कर सकते हैं। मंगल पंचम भाव को देखने की वजह से आपके कोई भी अगर लव अफेयर बनता है मंगल की दशा के दौरान, तो आपकी उनसे एक्सपेक्टेशंस बहुत ही ज़्यादा हाई होंगी।
मंगल उसके बाद आपके छठे भाव को देखते हैं। छठे भाव को देखने की वजह से कार्य क्षेत्र में जितनी भी प्रकार की बाधाएं आ रही हैं, चाहे आपका बॉस आपको परेशान कर रहा है, चाहे आपके कलीग्स आपको परेशान कर रहे हैं, आपका कोई प्रॉपर्टी को लेकर विवाद चल रहा है, या आपको डेली लाइफ में कोई इश्यू है, या शारीरिक रूप से आपको कोई इश्यू है, तो उन सब मामलों में मंगल एक बेहतरीन फायर पावर आपको देने वाले हैं। तो आपकी जो भी समस्याएं हैं, जो भी इस प्रकार की दिक्कतें हैं, वो मंगल दूर करेगा और आप इतने ज़्यादा साहसिक फैसले लेने लगेंगे मंगल की दशा में, जिनके बारे में आपने कभी विचार भी नहीं किया था कि आप ऐसे कठिन फैसले ले सकते हैं क्या। इसके अलावा जातक धन प्राप्ति और बचत करने के लिए किसी भी हद तक अपने जीवन में जा सकता है। अब देखिए, मंगल अगर ग्यारहवें भाव में स्थित है तो ऐसा मंगल वास्तव में आपके लिए ऐसी अपॉर्चुनिटीज लेकर आएगा जहां पर आप अपने शत्रुओं को आसानी से पराजित कर सकेंगे और अपने अंदर एक बहुत ही ज़्यादा ऐसी फायर डेवलप कर सकेंगे जिससे आपका हर कार्य संभव हो जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पर जितना ज़्यादा आप मंगल की एनर्जी को सही दिशा में उपयोग में ले लेंगे, उतना ही ज़्यादा आप धनवान और पॉपुलर हो सकते हैं।